दुनिया इन दिनों कोविड 19 के साथ एक और वायरस से जूझ रही है, फेक न्यूज़ के वायरस से। सोशल मीडिया पर कोरोना वायरस को लेकर दहशत का माहौल बनाने के लिए तमाम तरह की अफवाह फैलाई जा रही है। हाल ही में सोशल मीडिया पर उत्तर कोरिया के तानाशाह Kim Jong-un की ब्रांडेड की खबरों ने सभी को शौक में डाला हुआ था। वहीं अब एक और वीडियो ने सभी को सकते में डाल दिया है। इस वीडियो में कांच के ताबूत में एक लाश रखी हुई है। साथ ही इस वीडियो में लिखा है कि जिससे पूरी दुनिया डरती थी उसे आज कोरोना ने हरा दिया। इस वीडियो की कई सारी वीडियो टिकटॉक पर वायरल हो रही है। हैरान कर देने वाली बात यह है कि वीडियो के बैकग्राउंड में बाहुबली टू का गाना कैसी है ये अनहोनी हर आंख हुई नम भी चल रहा है। जैसा कि सभी जानते हैं, 12 अप्रैल के बाद से किम जोंग की कोई खबर नहीं मिली है। ऐसे में इस वीडियो का आना किम जोंग को लेकर चल रही खबरों में एक और संदेह पैदा करता है, इसलिए इसकी तह तक जाना बहुत ज़रूरी है। जब इसके सच को पता लगाया गया तो ये सामने आया कि वीडियो साल 2011 का है। साल 2011 सुनकर शायद आप में से कुछ लोगों की बत्ती जल गई होगी, लेकिन फिर भी हम आपको बताए देते हैं। टिकटॉक पर वायरल हो रहा वीडियो साल 2011 में Kim jong-un के पिता किम jong-il के निधन का है, जहां उनकी बॉडी को ताबूत में रखा गया है और आसपास लोग शोक में डूबे दिख रहे हैं। Kim jong-il का निधन हार्ट अटैक की वजह से 2011 में हुआ था और ये वीडियो तभी का है, जिसे हाल ही में किम जोंग को लेकर चल रही खबरों के बीच भ्रम फैलाने के लिए डेड बॉडी को Kim jong-un का बताकर सोशल मीडिया पर फैलाया जा रहा है। हम फिर वही कहेंगे, जिस तरह कोरोना से बच रहे हैं ना, उसी तरह फेक खबरों और वीडियो से भी बचिए, घर में रहिए और सुरक्षित रहिए।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.